देश पर में आपने बहुत से मंदर देखे होगे लेकर आज हम ऐसे मंदर के बारें बताने जा रहे हैं जहां मंदर पर एक मुस्लिम समाच के ब्यक्ति न की पूया करता है बलकि मंदर पर हर साल भागवत का थाका आवियर मी कराया जाता है ठाकुद जी के मंदर काफी साल पुराना है आईए जानते हैं इस मंदर के पुजारी के बारे में जिले के सपाड़ गाउं में रादा किस्न के प्राचीन मंदर है इस मंदर पर बाबा बिसारत खान रहते हैं उनी की जीवन सारा अवदास बनकर रहना चाहते हैं इसलिए हमने रामदास नाम रख लिया है बिसारत खान के पिता का नाम खिलू खान माता जी का नाम बच्पन में गुजर जाने कार्ड उनको याद नराथ बिसारत खान बता दे कि हम पांच माई हैं बच्पन से हिंदूओ के बीच पाला बड़ा हुआ है इससे भगवान को समझने लगा इसे हिस्वर ही आस्ता हमारे अंदर जग्गई जिस सारा जीवन हिस्वर को ही दे दिया महाराज आपका नाम क्या है महारा बेज़े तो नाम गाउं को तो बिसारत है और साधू वेसका है रामदास रामदास पूरा खान लगाते हैं बिसारत खान है अच्छा जी बताइए आप जैसे मुस्लिम कौम से आते हैं और भगवान से आस्ता आपकी कैसे लगी वानी की सोबत में लग गई मंदिन पर आनलग एक अपने रूटी खातराय साधून के संग में और जो है नीचे नंदीर आते इस लंबू आती है यह इध बनाते हैं हम कुछ नहीं मना वास्ताम में कहीं नमाज के नमाजा पड़ते हैं कि नमाज के और रहमाडर के बारे में जाते हैं तेसे तक हमें और सुनता है और करभाव तरह माड़ है अपनों साल में दोना एक बड़बा मंगर को गुर्बूनो लेकिन आपकी आज था बगवान पर है आपके जो मुसलमन समाज के लोग लुट एक आप कोगो काता हुए कोगो काता है लोग लोग आपके लोग निवाज पढ़ते क्यों गांगा मंद्र मेरे रहा है आपके लोग यहां मैंजजट मेरे रहे हैं अल्ला और यहीं मंद्र में कर रहा हैं यहीं सुर्खें बार यहीं से जो मैंकिने नीचे मंद्र पर रहें दस साल बाद जो हैं यहां कम से कम आच नोब साथ दीरे को दस हों गई हैं झाल झाल